विधानसभा सचिवालय ने अपनी टीम पहले ही एडवांस में वहाँ भेज दी थी ताकि सचिवालय की जो भी व्यवस्थाएं हैं वो दुरुस्त हो जाएं।
लेकिन सरकार ने भी बड़ी होशियारी के साथ काम कर रखा है, उसने भी अपने कील कांटे मजबूत करके।
अभी तक जो एक्ट है उस एक्ट के हिसाब से निकायों में चौदह प्रतिशत ओबीसी आरक्षण लागू था।
तो विपक्ष ने भी तैयारी कर रखी, खास करके Kedarnath का विधानसभा का उपचुनाव होना है।
लेकिन सरकार एडवांस प्लानिंग करके चल रही है।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अमर उजाला डिजिटल में। इस बार Uttarakhand विधानसभा का मानसून सत्र ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण में होने जा रहा है। सत्र 21 से 23 अगस्त तक चलेगा। तो सत्र को लेकर क्या तैयारियां हैं, इसके बारे में बात करने के लिए मेरे साथ हैं अमर उजाला देहरादून के editor Anoop Vajpayee ji, state bureau chief Rakesh Khanduri ji और वरिष्ठ पत्रकार आफ्ताब अजमत जी। तो सर, सबसे पहले सवाल ये कि पहली बार मानसून सत्र गैरसैंण में होने जा रहा है, तो क्या तैयारियां रहेंगी और कौन से विधेयक आने वाले हैं?
देखिए, विधानसभा सत्र पहले भी वहाँ पर हुए, लेकिन इस बार ये बात सही है कि मानसून सत्र इस बार वहाँ हो रहा है। तीन दिन का सत्र है। हालांकि विपक्ष ये मांग कर रहा था कि सत्र की अवधि बढ़ाई जानी चाहिए। तो वर्तमान में जो सरकार ने जो व्यवस्थाएं की हैं उसके हिसाब से विधानसभा सचिवालय ने अपनी टीम पहले ही एडवांस में वहाँ भेज दी थी ताकि सचिवालय की जो भी व्यवस्थाएं हैं वो दुरुस्त हो जाएं। विधानसभा जो पर जो सभा मंडप है उसकी भी उसकी भी देखरेख हो गई है। वॉइस वगैरह जो अमूमन वहाँ पर दो चीज़ों की बहुत दिक्कत आती है, एक तो नेटवर्किंग की, क्योंकि वहाँ पर कनेक्टिविटी की बड़ी समस्या रहती है, और दूसरा जो है आवाज़ की, क्योंकि वहाँ आवाज़ गूंजती है, बहुत बड़ा परिसर वो है। तो ये सारी दोनों की दोनों की दोनों तैयारियां हो चुकी हैं। जहाँ तक विधेयक की बात है तो चार प्रमुख विधेयक आने की संभावना मुझे दिखाई दे रही है, क्योंकि प्रदेश मंत्री प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक में ये चार विधेयक मंजूर किए गए हैं, इनके प्रस्ताव पास किए गए हैं। तो पहला विधेयक जो है वो अनुपूरक बजट के तौर पर आएगा, क्योंकि हालांकि सरकार ने एटी नाइन थाउजेंड का एक बजट, जो आम बजट जो होता है हमारा, वो पास किया था, लेकिन पैसे की आवश्यकता भी नहीं है सरकार को, लेकिन सरकार एडवांस प्लानिंग करके चल रही है। तो ये संभावना है कि पाँच हज़ार करोड़ रुपए तक का ये एक अनुपूरक बजट का प्रस्ताव आएगा। इसके अलावा सरकार ने एक अध्यादेश लाई थी कि जो सरकारी संपत्ति है या निजी संपत्ति है, दंगे में ये संपत्ति नुकसान पहुंचाने पर ऐसे लोगों के खिलाफ क्षतिपूर्ति एक एक्ट बनाया गया था, अध्यादेश लाया गया था। अब वो एक्ट की शक्ल में आएगा, कानून की शक्ल में आएगा, तो उसे विधेयक के तौर पर सरकार पेश करने जा रही है। एक जो जमींदारी एक्ट है, भूमि से संबंधित एक्ट है, उसमें संशोधन होना है, छोटा सा संशोधन है, उसका भी एक विधेयक, संशोधन विधेयक आएगा। और एक सबसे इम्पोर्टेंट है, बहुत वर्षों से हम ये मांग कर रहे हैं, मांग हो रही है कि Uttarakhand में एक खेल विश्वविद्यालय होना चाहिए, तो उसका भी एक विधेयक सदन में आएगा।
सर, निकाय चुनाव भी पास हैं और वो इसलिए भी देरी से हो रहे थे कि ओबीसी आरक्षण में संशोधन का कोई विधेयक आना था, तो वो अब विधानसभा में आएगा या क्या रहेगा?
देखिए, निकाय चुनाव की जो सबसे बड़ी अड़चन थी वो बेसिकली ओबीसी आरक्षण का विधेयक, ओबीसी आरक्षण का जो कानून है वही थी। अभी तक जो एक्ट है उस एक्ट के हिसाब से निकायों में चौदह प्रतिशत ओबीसी आरक्षण लागू था। तो उसमें बदलाव करने के लिए पिछले दिनों कैबिनेट की जो बैठक हुई थी उसमें विधेयक पर मुहर लगा दी गई है और इस बार जो विधानसभा का सत्र हो रहा है उसमें विधेयक पटल पर रखा जाएगा और पास होगा। उसके पास होने के बाद उसकी अधिसूचना जारी होगी और अधिसूचना के आधार पर ही निकायों में ओबीसी का आरक्षण लागू हो जाएगा, उसी आधार पर चुनाव होंगे। जी
सर, मौसम की बात करें तो गैरसैंण में इस वक्त मौसम बहुत खराब है और सत्र अभी तीन दिन चलेगा, तो अगले तीन दिन मौसम की स्थिति क्या रहेगी?
बिल्कुल, गैरसैंण का मौसम, पूरे चमोली ज़िले का मौसम अभी बिगड़ा हुआ है। कल भी कई तरह की खबरें आई हैं, कई जगह, एक जगह बादल भी फटा है कर्णप्रयाग के पास में। तो मौसम विभाग ने अभी दो तीन दिन का एक ऑरेंज अलर्ट, मतलब कि भारी से ज़्यादा भारी बारिश हो सकती है। दो तीन दिन बहुत एहतियात वाले होंगे। देखते हैं क्या होता है विधानसभा के सत्र के दौरान। जी
सर, सत्र तीन दिन चलेगा तो पक्ष और विपक्ष के क्या मुद्दे रहेंगे और क्या तैयारियां हैं?
देखिए, हर सरकार का और हर विपक्ष का अपना मायने रखता है। मौसम भी बिगड़ा हुआ है और विपक्ष भी बिगड़ा हुआ है। उसका एक राजनीतिक अगर मायने मतलब इस विधानसभा सत्र के देखें तो विपक्ष ने भी तैयारी कर रखी, खास करके Kedarnath का विधानसभा का उपचुनाव होना है तो वो भी पूरी अपनी ताकत दिखाएगा। उसके पास तमाम तरीके के मुद्दे हैं, कानून व्यवस्था का मुद्दा उठाना चाहेगा विपक्ष। इसके अलावा और तमाम पुरानी मांगे हैं, पुराने इश्यूज जो हैं वो शहर जो राज्य के हैं, जिन पे विपक्ष अपनी बात रखेगा। लेकिन सरकार ने भी बड़ी होशियारी के साथ काम कर रखा है। उसने भी अपने कील कांटे मजबूत करके ठीक विधानसभा सत्र के ठीक पहले राज्य के आंदोलनकारियों की जो 24 साल पुरानी मांग थी, हमको लगता है कि राज्य बनने के साथ ही ये मांग शुरू हो गई थी और कई मुख्यमंत्री आने के बाद भी ये पूरी नहीं हुई थी। और सरकार के बाद सरकार ने खैर इस पर मंशा उसकी स्पष्ट थी, राज्यपाल के पास रुका हुआ था, राज्यपाल ने भी इसको अनुमति मंजूरी दे दी है। तो एक चीज़ बिल्कुल स्पष्ट हो गई कि जो राज्य आंदोलनकारियों को लेकर हर बार विधानसभा सत्र शुरू होता था, चाहे देहरादून में हो चाहे गैरसैंण में हो, राज्य आंदोलनकारी कहीं ना कहीं अपना आंदोलन करते थे, उसी दौरान अपनी बात उठाते थे। तो उस पर एक, एक तरीके से देखा जाए तो उस विरोध पे, उस प्रतिशोध पे, उस पे कहीं ना कहीं विराम लगा है। अब कैसे लागू होगा, कब लागू होगा, ये एक अलग चीज़ है। लेकिन सरकार की मंशा को लेकर जो आंदोलनकारी बार बार ये बात उठाते थे और इस सत्र में फिर उठती है बात, कहीं ना कहीं कोई विधायक इस बात को फिर से शामिल करता है या कहीं ना कहीं से किसी विपक्ष के माध्यम से या सत्ता पक्ष के माध्यम से बात उठती, तो वो बात कहीं ना कहीं शांत हो गई है। अब देखना होगा कि मौसम भी आप बता रहे हैं कि जैसे कि मौसम का भी ये अलर्ट है और साथ साथ मौसम भी गड़बड़ होगा और विपक्ष का भी मूड जो है वो कहीं ना कहीं गड़बड़ाया हुआ है और राजनीतिक माहौल के तौर पे और बहुत दूर नहीं है गैरसैंण से। और जब पहाड़ पे विधानसभा का सत्र हो रहा है तो उस विधानसभा का भी चर्चा कहीं ना कहीं आएगी, उस राजनीतिक क्षेत्र की भी चर्चा आनी है जहाँ पे अभी उपचुनाव होना है Kedarnath की विधानसभा सीट पे।
सर, विपक्ष की क्या तैयारी रहेगी? हरीश रावत भी पहुंच रहे हैं, कहा जा रहा है कि वहां पर धरना भी दिया जाएगा, तो विपक्ष कैसे इसको रिएक्ट करेगा?
देखिए, ये जो विधानसभा सत्र हो रहा है ये निकाय चुनाव और Kedarnath उपचुनाव से पहले का चुनाव का सत्र हो रहा है, तो निश्चित तौर पर ये जो तीन दिन है विपक्ष इसको अवसर की तरह देख रहा है, तो वो निश्चित तौर पर उन मुद्दों को उठाएगा जो इस चुनाव में असर डाल सकते हैं। वो उन मुद्दों को उन मुद्दों को लेकर सरकार से जवाब मांगेगा। लेकिन सरकार के स्तर पर भी पूरी तैयारी है। कल मुख्यमंत्री ने देर रात तक अफसरों के साथ बैठक की और वो ऐसा माना जा रहा है कि वो कुछ घोषणाएं भी करेंगे जो गढ़वाल और कुमाऊं से संबंधित जो पूरी वो जो क्षेत्र है वहाँ पर वहाँ के लिए कुछ विकास योजनाओं की वो घोषणाएं कर सकते हैं और भी जो है राज्य के विशेष वर्गों के लिए वो घोषणा कर सकते हैं। तो ऐसा माना जा रहा है कि सीएम घोषणाओं के माध्यम माध्यम से काउंटर करेंगे और पार्टी के विधायकों की आज जो विधानमंडल दल की जो बैठक है वो शाम को होगी और जितने भी विधायक हैं उनको सबको ये कहा जाएगा, क्योंकि सचेतक से हमारी बात हुई थी जो आदेश चौहान है, उनका कहना है कि सभी विधायकों को ये कहा जाएगा कि वो अपनी उपस्थिति बनाएं और जब खास तौर पर जब विधेयक आए तो वो उनकी उपस्थिति वहाँ रहनी चाहिए, ताकि अगर विपक्ष कोई हमलावर हमला बोले तो सत्ता पक्ष उसका जवाब दे सके। तो इस बार का जो विधानसभा सत्र है निश्चित तौर पर बहुत गरमाने वाला है और सदन के अंदर और बाहर विरोध प्रदर्शन आपको देखने को मिलेंगे।
तो अब अगले तीन दिन सरकार देहरादून से करीब 250 किलोमीटर दूर गैरसैंण में रहेगी और देखते हैं अब सत्र में क्या मुद्दे उठते हैं। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप जुड़े रहिए अमर उजाला डॉट कॉम के साथ।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।